Rat Hole Mining क्या होती है, राइट। तो issue of Rat Hole Mining, हम इस पर बात करते हैं। तो Rat Hole Mining basically north east में बहुत प्रेवलेंट था। नॉर्थ ईस्ट में ये इसलिए होता था कि वहां पर कोयला पाया जाता है, ठीक है। और ये कोयला जो पूरा जो मेघालय प्लेट्यू, जो हम लोग कहते हैं कि जो हमारा रूर प्रदेश है, जो छत्तीसगढ़ का पठार है, उसका एक्सटेंशन हमारा कहां तक जाता है? मेघालय तक जाता है। तो भारत के बड़े खनिज वहां भी पाए जाते हैं। तो वहां पर क्या है, चूंकि गरीबी बहुत ज्यादा है तो वहां पर Rat Hole Mining प्रैक्टिस की जाती है। रैट होल, चूहा जो होता है वो क्या करता है, बहुत छोटा सा छिद्र बनाता है। माइनिंग भारत में कई तरह से होती है, जिसमें एक जो हमारी परंपरागत अंग्रेजों की तरफ से माइनिंग आ रही थी उसका नाम होता है कैप्टिव माइनिंग। भारत में जो सबसे बड़ी प्रैक्टिस है और सबसे खराब प्रैक्टिस है वो है रैट जो है कैप्टिव माइनिंग उसे कहते हैं। अब कैप्टिव माइनिंग क्या होता है? हमारे यहां जो भी समस्याएं हैं, जो नक्सलवाद की समस्या जो आप इंटरनल सिक्योरिटी में पढ़ोगे, उसके पीछे ये बहुत बड़ा कारण है। आप देखोगे नक्सलवाद और खनिज दोनों एक ही जगह पाए जाते हैं। आप मैप उठा के देख लेना, जहां जहां तुम्हारा नक्सलवाद है, अतिवाद है, वहीं वहीं तुम्हारे खनिज पाए जाते हैं। चाहे वो लोहा पाया जाए, बॉक्साइट पाया जाए, कोयला पाया जाए, तुम जहां भी जाके देखोगे कि जहां पर भी आदिवासी है, तीन चीजें एक साथ पाई जाएंगी, आदिवासी, ट्राइब्स, खनिज और नक्सलवाद, ये तीनों एक ही क्षेत्र में। नाम लिख लो, बिहार में तुम देख लो, उड़ीसा में देख लो, झारखंड में देख लो, छत्तीसगढ़ में देख लो, मैप करके देख लो तुम, जहां जहां ये तीन चीजें, जहां सबसे ज्यादा ट्राइबल एरिया है, जहां सबसे ज्यादा फॉरेस्ट एरिया, जहां सबसे ज्यादा जो है माइनिंग हो रही है, जहां पर खनिज है और जहां पर नक्सलवाद है, ये चारों चीजें एक साथ तुम्हें यहां पे दिखाई पड़ेंगी। उसका रीजन क्या है? उसका एक रीजन है, उसका सबसे बड़ा कारण है कि भाई हमारे यहां जनजातियां हैं, कहां रहेंगी? वनों में, ठीक है। अब वन में यहां रह रही हैं, इनकी जमीन के नीचे कुछ बहुत महत्वपूर्ण खनिज है। जैसे अभी सरकार ने कहा ना कि आज एक खबर और आई है कि भारत को खनिज से संपदा से रिच करना है ताकि उद्योग आगे बढ़ सके, ठीक है, तो खनिज की हमें जरूरत पड़ेगी। अब हमारे यहां जो तकनीकें हैं वो अंग्रेजों के जमाने से इसमें माइनिंग क्षेत्र में बहुत ज्यादा काम नहीं हुआ। तो हम माइनिंग कैसे करते हैं? हम करते हैं captive mining. Captive mining horizontal होती है, यानी बड़े से भूभाग पर कब्जा किया जाता है। चूंकि सब कुछ सरकार का, सब कुछ वर्ण सरकार ने ले लिया, जमीन सरकार ने ले ली, तो सब माई बाप कौन है? सरकार। और सरकार किसको दे देती है क्रोनी कैपिटलिज्म में? एक पूंजीपति को ये सारा कुछ, जंगल की जमीन। अब जंगल के लोग हैं, इनके पास ना तो कोई अधिकार हो रहे हैं, ना इनके फॉरेस्ट राइट एक्ट इनका शोषण करता है पूरी तरीके से। जो फॉरेस्ट हमारे कानून थे वो भी अंग्रेजों के बनाए हुए कानून है। तो अब आप जब इसमें माइनिंग करोगे तो कैसे माइनिंग करोगे? आप इनको यहां से रिप्लेस करोगे। क्यों? क्योंकि आप कैप्टिव माइनिंग कर रहे हो, आप हॉरिजॉन्टल वे में जा रहे हो और आप बड़े भूभाग पर जाकर क्या करोगे? खुदाई करोगे। हम गहरी खुदाई नहीं करते, इसीलिए भारत कोयले के संबंध रिच होते हुए भी बाहर से कोयला आयात करता है। 2013 आईएएस प्रीलिम्स का क्वेश्चन है कि भारत जो है क्या करता है, कोयले से रिच है फिर भी कोयला आयात करता है, क्योंकि हम अच्छी क्वालिटी का कोयला नहीं पाते हैं। कोयला पाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है? गहरी खुदाई करनी पड़ती है। और हम लोग कैसी खुदाई करते हैं? अभी जो हमारा कोल सेक्टर है, हमारा माइनिंग सेक्टर है, वो ज्यादातर असंगठित है।
वो जो सस्ते मजदूर होते हैं, सस्ती मशीनें होती है, वो फावड़े से खुदाई कर करके उनको आपने देखा खदानों के अंदर डाल दिया जाता है, रस्सियों से खींचा जाता है, सब कुछ वही मेथड में चल रहा है। उनके जो है लाइफ सेविंग इक्विपमेंट्स नहीं होते हैं। <coughs> इससे पहले भी अभी आज अखबार में आया, बहुत सी घटनाएं भारत में हो चुकी हैं। तो ये क्या करते हैं, यहां से इनको बड़ी मात्रा में रिप्लेस करते हैं, इनको छोड़ना पड़ता है, जंगलों को नष्ट करते हैं, तब जाकर ये क्या कर पाएंगे, खुदाई कर पाएंगे। तो इसकी वजह से क्या होता है, अनरेस्ट, इनको अपनी जंगल जमीन छोड़ना पड़ता है। तो अगर इनकी सुनवाई हो गई तो ठीक है, नहीं तो इनको क्या करना, प्रताड़ित होकर वहां से भगा दिया जाता है। वो उद्योगपति इनकी जमीन को पकड़ लेता है और सरकार भी आर्थिक विकास के नाम पर ये सब कुछ करती है। तो फिर उनके बाद दो रास्ते होते हैं, या तो वो विस्थापित हो जाएं, यातना का जीवन जिएं, और या तो फिर वो बंदूक उठा लें या हिंसा की तरफ चले जाएं, ठीक है। तो ये क्या होता है, उनके लिए एक बहुत बड़ी समस्या हो जाती है। Problem is not about the government, is not about the businessman, is not about the vanvasi, it's all about technology. हमें क्या करना था, हमें डीप माइनिंग करनी थी, यानी कम जगह पर टेक्नोलॉजी का यूज करना था। तो हमने शुरुआत से माइनिंग में इन्वेस्टमेंट किया नहीं, सब कुछ सरकार ने अपने हिसाब से रख लिया, टेक्नोलॉजी एनहेंसमेंट हुआ नहीं, और फिर धीरे धीरे क्या हुआ, वो एक शैडो जोन में कन्वर्ट हो गया। तुम्हें पता है माइनिंग में कितने ज्यादा माफिया हैं, ठीक है। माइनिंग ही सबसे बड़ा जो है वो जो डर्टी पॉलिटिक्स है उसको सबसे ज्यादा फंडिंग वहीं से आती है, ठीक है। और सबसे ज्यादा आपने देखा होगा जो गेम होता है ब्लड का, वो वहीं पे होता है सारा। तो ये उसका सबसे बड़ा रीजन है। हम लोग जो टेक्नोलॉजी यूज करते हैं वो किस तरह से काम करती है। नेक्स्ट हम आ जाते हैं। <coughs> अब इस सेगमेंट के बारे में बात करते हैं कि what is rat hole mining, ये बेसिकली है क्या। लिखो, इट्स वेरी नैरो माइनिंग। लिखो, ये बहुत ही, लिखो rat hole mining, rat hole खनन क्या होता है और क्यों एनजीटी ने इस पे बैन लगाया था और आज क्यों ये जो है वो तारणहार बन गया। तो क्या होता है, ये पर्सनल स्किल बेस होता है, ठीक है। तो जब माइनिंग्स में हम लोग कैप्टिव माइनिंग करते हैं तो एक बड़ी प्रॉब्लम, अभी जो मैंने बताया उसमें एक बड़ी प्रॉब्लम है। जानते हो क्या प्रॉब्लम है? एक तो आप बहुत गहरे में खुदाई नहीं कर सकते, क्योंकि गहरे में खुदाई करने के लिए मशीन और टेक्नोलॉजी चाहिए आपको। तो आप क्या होता है, बड़े बड़े क्षेत्र में चले जाते हो और बड़े बड़े क्षेत्रों में आप कभी गए नहीं हो। मैंने तो पैंतालीस पैंतालीस दिन वहां रह के ट्रेनिंग की है, ठीक है। तो मैंने तो बहुत करीब से ये सारी चीजों को बहुत गहराई से देखा हुआ है, प्रैक्टिकली देखा हुआ है। मैं पैंतालीस दिन कोल एरिया में ही रहा हूं, वहां जमीन भी काली होती है, ठीक है, वही था। और धनबाद तो फिर भी शहर है, ठीक है, वहां से लगभग सत्तर किलोमीटर दूर पूरे कंप्लीट उस इलाके में रहा हूं, नक्सलाइट इलाके में। बहुत जो है चीजें मैंने बहुत करीब से देखी हैं, कैसे यहाँ पे काम होता है। तो यहाँ पर क्या होता है, इसके साथ एक बड़ी प्रॉब्लम है, ये माइंस को छोड़ देते हैं। जैसे थोड़े समय इन्होंने कोयला निकाला, उसके इसको छोड़ देंगे। इसमें जैसे ही पानी बरसा और पानी भर गया तो सारा का सारा सिस्टम खराब हो जाएगा, क्योंकि कोयला जैसे ही या खनिज जैसे ही पानी के संपर्क में आएगा वो खराब हो जाएगा।
तो इसको छोड़ देते हैं। कई बार क्या होता है, इसमें आग पकड़ लेती है, जमीन के नीचे आग दहकती रहती है, दहकती है, तो लोग वहां पर उनके इतना एटमॉस्फेयर में उनका जो है वो CO2, carbon dioxide, carbon monoxide आ जाता है। जो कोयला जलता है ऑक्सीजन, तो कार्बन मोनोऑक्साइड क्रिएट करता है, आप मर जाओगे वहां पे। तो लोगों को यहां से मजबूरी में छोड़कर भागना पड़ता है। तो क्या हो जाता है, जो पीछे छूट गया, जब पैसे पानी के संपर्क में आया तो वो कोयला बहुत ही घटिया किस्म का हो जाता है, बहुत घटिया किस्म का, जिसकी रियल मार्केट में कोई कीमत नहीं होती। लेकिन जो गरीब आदमी है वो इसी पर जीवित रहता है। तो Rat Hole Mining जो आता है वो यहीं से शुरू होती है कि जिसको आपने परित्यक्त छोड़ दिया, यानी आपने उसको अबेंडेंट माइन क्षेत्र छोड़ दिया, उस पर कोई भी मतलब अब उस पर कोई खुदाई नहीं हो रही, कुछ नहीं, उस पर क्या हुआ, सरकार प्रतिबंधित क्षेत्र एक बोर्ड लगा के उसको खाली छोड़ दिया। तो ये लोग क्या होता है, अपनी पर्सनल स्किल से छोटे छोटे छेद बनाकर अवैध रूप से उसमें प्रवेश करते हैं, और बच्चों को ज्यादातर ये प्रयोग करते हैं, और यहां पर ये प्रवेश करते हुए ये कोयला निकालते हैं, जो कि उनके जीवन के लिए, उनकी जो जीविका है उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, राइट। तो अब हम उसी पे वापस आ जाते हैं कि इस कमी से ही इनकी लाइफ निकल के आती है। What is rat hole mining? देखो रैट होल खनन क्या है, it's very narrow, only one person can enter. ये इतना छोटा होता है कि केवल एक व्यक्ति इसमें प्रवेश कर सकता है, इसीलिए इसको रैट होल कहते हैं। तो चूहे एक के पीछे एक आते जाते हैं। चूहे इतना छोटा बिल क्यों बनाते हैं? ताकि उसमें सांप प्रवेश ना कर सके, और वो बहुत घुमावदार बनाते हैं। तो इसमें सिर्फ एक बार में एक ही व्यक्ति, बहुत पतला होता है, ठीक है। तो ज्यादातर इसीलिए क्या होता है, इसमें कई बार बच्चों का बहुत प्रयोग किया जाता है, क्योंकि उनका शरीर पतला और बहुत लचीला होता है। <coughs> तो ये ऐसे छोटे छोटे चित्र बना दिए जाते हैं, खासतौर पे जहां पर एबेंडेंट माइंस पड़ी होती हैं, ठीक है, वहां पर देख सकते हैं। It's a kind of illegal mining, और मुख्यतः कहां पर प्रेवलेंट है? ईस्टर्न जयंतिया हिल्स, ठीक है, जयंतिया, पूर्वी जयंतिया पहाड़ियों में, मेघालय में ये पाया जाता है। तो मेघालय क्यों? ये क्वेश्चन प्रीलिम्स में आया हुआ है। मेघालय को अभी माना जा रहा है कि it is nothing but the Chota Nagpur plateau extension. जब भारत में ये पूरा निर्माण हुआ तो छोटा नागपुर प्लाट्यू क्या बोलते हैं उसको? भारत का रूर प्रदेश, ठीक है, खनिज से भरा हुआ है। जो मेघालय पठार है, Meghalaya plateau, that is the extension of Chota Nagpur plateau, ठीक है, तो उसी का एक्सटेंशन यानी उसी का विस्तार माना जाता है। प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट। यहां से प्रीलिम्स से क्वेश्चन कैसे बनेंगे ये देखते जाओ। तो मेघालय में पाया जाता है। अब मेघालय में क्या है? मेघालय में पाए जाते हैं कोल डिपॉजिट्स, यानी कि कोयले के भंडार पाए जाते हैं, कोयले के भंडार। तो कोयले के भंडार पाए जाते हैं, तो सरकार भी टूट पड़े। तो सरकार ने क्या किया वहां पे? वनों को नष्ट किया। अब जैसे वनों को नष्ट करने आओगे तो तुम्हारा एक डिपार्टमेंट है पर्यावरण, वो क्या कर देगा? रोक लगा देगा किससे पर्यावरण को नुकसान हो रहा है, जो इकोलॉजिकल सिस्टम है वो डिस्टर्ब हो रहा है, तो आपको माइंस छोड़कर या तो आप इलीगल माइनिंग करोगे या माइनिंग छोड़ के भागोगे। और हम जो टेक्नोलॉजी यूज करते हैं वो कैसी है? कैप्टिव है। अब समझ में आ गया होगा कि हम फैलते बहुत हैं, और इस चक्कर में हमारा पूरा एनवायरनमेंट क्या हो जाता है, नष्ट हो जाता है और बहुत ढेर सारी जो हमारी ट्राइबल कम्युनिटीज है उनको विस्थापित होना पड़ता है, उनको अपनी जगह से जाना पड़ता है, जो कि आगे चलकर इंटरनल सिक्योरिटी कंसर्न्स क्रिएट कर सकता है। तो हर चीज आपस में लिंक है। तो अभी कहां कहां पर है? मिकिर, मिकिर, मिकिर पहाड़ियों में, खासी पहाड़ियों में, गारो पहाड़ी और जयंतिया में, ठीक है। तो ये सभी हिमालय के एक्सटेंशन पार्ट में है, मिकिर, खासी, गारो और जयंतिया, गारो और जयंतिया पहाड़ियों में ये सारी की सारी यहां पर पाई जाती हैं। तो आपने लिख लिया इसको, नेक्स्ट लिखो। माना जाता है कि इन पहाड़ियों में जो कुल डिपॉजिट है वो पांच सौ छिहत्तर दशमलव चार आठ मिलियन टन है, यानी कुल कोयला भंडार। अब चलो समझते हैं कि ऐसा क्यों किया जाता है, Rat Hole Mining की जरूरत क्यों पड़ती है। क्योंकि इनकी स्किल का प्रयोग किया गया, लेकिन ये बेसिकली कहां होता है और कैसे होता है ये समझना हमारे लिए जरूरी है। आइए, तो पहली बात, ये मुख्यतः पहाड़ी क्षेत्रों में किया जाता है। तो आपको पता है कि नॉर्थ ईस्ट में क्या होता है, छोटी छोटी पहाड़ियां हैं, हिली रीजन है, तो वहां पर ढेर सारे एपेक्स, ढेर सारे पीक्स पाए जाते हैं। रेंज और हिल्स में अंतर होता है, याद रखिएगा। तो हिमालय जब पश्चिम पूरब में जाता है वो क्या है, हिमालयन रेंज है, पर्वत श्रृंखला है, और यहां पर क्या है, पहाड़ियां हैं, ठीक है। तो ये कम ऊंचाई की होती हैं और बारंबारता में पाई जाती हैं, तो हिली रीजन है। दूसरा, लो ग्रेड कोल पाया जाता है, यानी बहुत उच्च गुणवत्ता का कोयला नहीं पाया जाता यहां पे। क्या खास बात होती है, मोस्टली सब बिटुमिनस होता है, ठीक है। बिटुमिनस कोयले में कार्बन की मात्रा ज्यादा होती है। किसी कोयले में कार्बन की मात्रा जितनी ज्यादा होगी वो कोयला उतना ही ज्यादा क्या काम करेगा, कैलोरीफिक वैल्यू देगा। ये सारे क्वेश्चन आए हुए एग्जाम में। तो जब कोयले में कार्बन की मात्रा ज्यादा होगी तो उसके अंदर क्या होगा, कैलोरीफिक वैल्यू, यानी दहन ऊष्मा होगी। लिख लिया, दहन ऊष्मा होगी। तो दहन ऊष्मा का मतलब क्या होता है कि एक ग्राम अमाउंट में कितनी ऊर्जा प्राप्त हो रही है। जैसे पेट्रोल की दहन ऊष्मा क्या होती है, ज्यादा होती है। तो गाड़ी में आप क्या होता है, कोयला डालते हो, पेट्रोल डालते हो, क्यों? क्योंकि उसकी दहन ऊष्मा ज्यादा होगी, कैलोरीफिक वैल्यू ज्यादा होगी। जैसे वो जलेगा तो वो ज्यादा क्या करेगा, ऊष्मा पैदा करेगा और उससे पिस्टन मूव करेगा और आपकी गाड़ी रेस पकड़ लेगी।
तो जितना कोयले में कार्बन ज्यादा होगा उतना ही ज्यादा उसकी दहन ऊष्मा होगी। चलिए आगे बात करते हैं। तो ये बहुत ही सब बिटुमिनस कोयला पाया जाता है। बिटुमिनस कोयला बहुत अच्छी गुणवत्ता का होता है, तो ये उप बिटुमिनस है, यानी उतनी अच्छी कार्बन की मात्रा नहीं है। और इसमें क्या ज्यादा पाया जाता है? सल्फर पाया जाता है, जो प्रदूषण पैदा करता है। जब ये जलता है तो बहुत ढेर सारा धुआँ फेंकता है। तुम लोगों ने सड़क किनारे जो है वो भुट्टा भूनने वालों को रखा होगा, कभी उनका कोयला उठा के देखना, वो जो नहीं वो एक जाली, लोहे की जाली पर रख के और भुट्टे के नाम पर उसको भूनते रहते हैं, कभी नोटिस करके देखना। ठीक है, तुम्हारा ध्यान भुट्टा खिलाने वाले पे है, भुट्टे पे कोयले पे ध्यान दो तो तुम देखोगे वो लकड़ी का कोयला होता है और वो जब जलता है तो बहुत ढेर सारा धुआँ देता है। इसमें क्या होगा, सल्फर की मात्रा ज्यादा होती है, एग्जाम में आया हुआ है, तो हाई सल्फर कंटेंट होता है। अच्छा, इसकी आर्थिक वैल्यू भी क्या होती है, कम होती है, लेस जो है इकोनॉमिक वैल्यू है। <clears throat> तो सबसे बड़ा रीजन क्या है कि यहां बहुत थिन कोल बेल्ट पाई जाती है इस एरिया में, जो मेघालय में, यानी कि पतली कोयला की पट्टी पाई जाती है। दूसरा क्या होता है, कोई यहां पर संस्थागत माइनिंग नहीं होती है, क्योंकि ये क्या होता है, ये ट्राइबल एरिया है, और भारत में कौन सी अनुसूची में ट्राइबल एरिया को प्रोटेक्ट किया जाता है, फिफ्थ एंड सिक्स में, दोनों के अलग अलग। तो इसमें क्या होता है, इनके बहुत जो ट्राइबल एरियाज है उनको प्रोटेक्ट किया जाता है, तो इस क्षेत्र में डायरेक्टली माइनिंग करना बहुत मुश्किल होता है। तो दो चीजें हैं कि यहां पर कोई संस्थागत खनन नहीं होता है, कोल इंडिया जाके जो है खनन नहीं कर रही है, और यहां पर पतली पट्टी पाई जाती है, इसलिए लाभकारी भी नहीं है। तो क्या होगा, कोयला पड़ा हुआ है, लेकिन इन आदिवासी लोगों के लिए, इन वनवासी लोगों के लिए जीवन का आधार है। तो अब क्या करते हैं, इसके लिए लो इन्वेस्टमेंट, यानी बहुत कम जो है इन्वेस्टमेंट में ये काम चलाते हैं। साथ ही साथ डन बाय द लोकल्स, यानी प्राइवेट पार्टीज ये जो है वो Rat Hole Mining करते हैं। तो ये जो पहाड़ी लोग हैं, जो वनवासी लोग हैं, ये इस काम में माहिर हो जाते हैं। लेट कर खनन करना, सर अंदर घुसा के खनन करना, तभी तो ये उत्तराखंड में सक्सेसफुल हो पाए। ठीक है, वर्टिकली खोदते हुए चले जाना, ये इसके बहुत ही जो है वो क्या होता है, एक्सपर्ट हो जाते हैं इस क्षेत्र में। तो ये क्या काम करते हैं, कम खर्चे में ये काम हो जाता है, और दूसरा ये लोकल्स ही करते हैं, वहां के जो आदिवासी लोग हैं, जनजाति लोग हैं, वही करते हैं। तो Rat Hole Mining कैसे होती है जरा देखो। तो इसमें क्या होता है, कोई एक किनारे पर एक गड्ढा बना दिया जाता है, ठीक है, एक गड्ढा बना दिया जाता है और धीरे धीरे उसको चूहे की तरह उसको खोदते हुए वो आगे बढ़ जाते हैं। तो ये दोनों तरह से खोद सकते हैं, ये हॉरिजॉन्टल भी और ये वर्टिकल माइनिंग भी कर सकते हैं, ठीक है। और मुख्यतः इस काम के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, बच्चों का, चाइल्ड एज अ लेबर, यानी कि बाल श्रमिकों का प्रयोग किया जाता है। और इसी वजह से एनजीटी ने उनके स्वास्थ्य पर होने वाले दुष्प्रभाव को देखते हुए नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने इस पर बैन लगा रखा था। और ये पूरी तरीके से पर्सनल स्किल बेस्ड था, ठीक है। ये पूरा बहुत खतरे का काम है, बहुत हैजार्डियस सिचुएशन होती है वहां पर, क्योंकि जब कोयला जो होता है माइंस, उसमें से कौन सी गैस निकलती है, मीथेन, और भी तमाम तरह की गैसेस निकलती है जो आपकी जान भी ले सकती है। तो उस एनवायरनमेंट में रहना अपने आप में बहुत ही खतरनाक होता है, ठीक है।
हेलो, आवाज आ रही है ना? हम्म, पता चला आवाज ही नहीं आ रही है। चलिए अब देखते हैं अब किस किस तरह के प्रकार होते हैं। Rat Hole Mining के कितने प्रकार हैं। यहां पर कौन सा प्रयोग किया गया था, हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल? चलो देखते हैं, आ जाओ। <coughs> लिखो प्रकार। तो पहले को बोलते हैं साइड कटिंग प्रोसेस, यानी पार्श्व कटाव प्रक्रिया, पार्श्व कटाव प्रक्रिया, साइड कटिंग प्रोसेस, यानी पहाड़ की साइड से काटते हैं इसको। पहला लिखो, तो पहाड़ की साइड से इसको काटना शुरू कर देते हैं। Narrow holes sides of hill, तो इसमें पहाड़ी के किनारे एक बहुत छोटा छेद बनाया जाता है। देखो, narrow hole sides of hill, पहाड़ी के किनारे एक छोटा सा छेद बनाया जाता है। And the labour moves inside the hole in stretch of in search of coal. लिखो, और इसी संकीर्ण छिद्र से श्रमिक, इसी संकीर्ण छिद्र से श्रमिक छिद्र के अंदर प्रवेश करते हैं, कोयले की खोज में छिद्र के अंदर प्रवेश करते हैं। देखो कितना संकीर्ण होता है ये, आप इसको जरा देखिए कितना जो है वो बारीकी, मतलब आप इसमें स्टैंड नहीं कर सकते, इसमें आपको चूहे की तरह रेंग के जाना पड़ता है, इसीलिए बहुत डेंजरस होता है, अंधेरा होता है, घुटन होती है, ऑक्सीजन की मात्रा बहुत कम होती है, तो ये बहुत डेंजरस काम है, ठीक है, बहुत नमी होती है इसमें। तो पापी पेट के लिए इंसान क्या नहीं करता है, ठीक है, बहुत कुछ इसको करना पड़ता है, ये पेट इंसान से सब कुछ करा लेता है, राइट। तो ये पहला तरीका हो गया। दूसरा इससे भी खतरनाक होता है जिसको हम लोग बोलते हैं box cutting process. Box cutting process ये और ज्यादा सोफिस्टिकेटेड होता है। देखो बॉक्स कटाव प्रक्रिया, तो इसमें क्या होता है, पहाड़ी में ऊपर से नीचे की तरफ जाते हैं, ऊपर से नीचे तक, और एक बैठने के लिए एक बॉक्स बना देते हैं। जब लगता है कि इसमें जो है अंदर नहीं जाया जा सकता, तो और सोफिस्टिकेटेड और गहराई में लग रहा है कि पहाड़ के बीच में कोई संसाधन है, कोयला है, तो उसके लिए ये लोग इस्तेमाल करते हैं बॉक्स कटिंग प्रोसेस। लिखो, तो इसमें क्या होता है, पहाड़ी में ऊपर एक छिद्र बनाया जाता है, बॉक्स, ताकि वो उसमें उतर सके। और पहाड़ी के पार्श्व नहीं, यानी साइड से खुदाई नहीं करेंगे, अब पहाड़ी के ऊंचाई पर पहुंच के उसको खोदेंगे, ठीक है, ताकि वहां से वो प्रवेश कर सके। ठीक है, लिखो। <coughs> ऊंचाई पर एक वर्ग बनाया जाएगा, स्क्वायर, और स्क्वायर जो होगा क्या होगा, एंट्री पॉइंट होगा, यहीं से वो प्रवेश करेंगे। जनरली ऐसा इसलिए होता है कि नीचे कई बार पानी बहुत भर जाता है, इस इलाके में पानी बहुत बरसता है, तो वहां पर फिर अगर वो घुसेंगे, छेद बनाएंगे तो क्या होगा, पानी में घुसेगा, मर जाएंगे वो। तो ऐसी कंडीशन में क्या करना पड़ता है कि भाई साइड से मान लो इधर इधर पानी भरा हुआ है, तो आप यहां से माइनिंग नहीं कर सकते, ठीक है, और आपको कोयला निकालना है, और अगर पानी भी अंदर चला गया तो कोयला भी खराब हो जाएगा। तो आप जैसे जैसे खोदते जाओगे पानी अंदर क्या होता जाएगा, घुसता जाएगा। तो क्या करते हैं, ऊपर बॉक्स बनाते हैं, ऊपर ऊंचाई पर, जहां की पानी ना भर सके, और पहाड़ के बीच में से प्रवेश करते हैं। ये और ज्यादा खतरनाक होता है, ठीक है। तो यहां पर क्या करते हैं, इस तरह से एंट्री पॉइंट बनाते हैं, फिर जब पहाड़ के अंदर पहुंच जाते हैं तब वहां से वो डीप खुदाई शुरू, हॉरिजॉन्टल रैट माइनिंग करते हैं, ठीक है, यानी कि जो है क्षैतिज रैट होल बनाते हैं वहां पे, ये बना लो, तो ये और ज्यादा सोफिस्टिकेटेड होता है। पहाड़ को बीच ही बीच उसको जो खा जाते हैं उसको बना लिया। अब क्यों एनजीटी ने बैन लगाया और एनवायरमेंटल कंसर्न क्या, ये जानना बड़ा जरूरी है। ये माना गया कि रिस्क और हैजार्ड क्या है ये जान लो, केवल Rat Hole Mining से काम नहीं चलेगा। एनजीटी ने जो ट्राइब्यूनल है उसने अगर बैन लगाया तो कुछ कारण से बैन लगाया था, ठीक है, तो हमें पूरी बात जानना जरूरी है। <coughs> अगर हम बात करें तो यहां पर बहुत ज्यादा एक्सीडेंट के जो हमें केसेस देखने को मिले, ठीक है, भारत में माइनिंग में बहुत ज्यादा जो है हैजार्ड और डेथ हमें देखने को मिलती है, राइट। लिखो ईयर, कोल सेक्टर कोयला क्षेत्र, धात्विक क्षेत्र, जो जल की खुदाई, जो ज, वो ऑयल है, तेल निकाला जाता है, और हमारी टोटल मृत्यु कितनी हुई, हैजार्ड्स कितने हुए हमारे यहां। लिख लिया, कितने लोग माइनिंग के दौरान मरे।
हम्म ठीक है, ये कोयला क्षेत्र है, ये धातु है, तेल है और ये टोटल। ठीक है, ठीक है। अब बात करते हैं कि एनवायरमेंटल कंसर्न क्या है Rat Hole Mining के। This is very important, तो पूरी बात जानना जरूरी है, नहीं तो अभी आजकल हो रहा है कि Rat Hole Mining की इतनी वाहवाही की जा रही है, अब तो यूपीएससी वाले निगेटिव ही पूछ लेंगे तो फिर आप रह जाओगे। लिखो, पर्यावरणीय चिंताएँ, पर्यावरणीय चिंताएँ। पहला, जब आप पहाड़ को अंदर ही अंदर खोखला कर दोगे, थोड़ी देर पहले पढ़ाया था, अगर आप उसका बेस डिस्टर्ब करोगे तो पहाड़ क्या हो जाएगा, वाइब्रेशन और कंपन होने के, ढह जाने के बहुत चांसेस होंगे। ठीक है, तो सबसे बड़ी बात, it become prone to disaster, यानी यह आपदा के लिए संभावित क्षेत्र में परिवर्तित हो जाएगा, आपदा के लिए संभावित क्षेत्र हो जाएगा, तो पूरा माउंटेन इकोसिस्टम डिस्टर्ब हो जाएगा, नंबर वन। दूसरा, एनजीटी ने जो बैन लगाया वो बेसिकली इस कारण से लगाया, रिवर कंटेमिनेशन। तो ये पहाड़ के अंदर ये सारा कोयला और सारा धातु था, अब इसको खुदाई करके क्या किया, बाहर निकाल दिया, और वहाँ से पानी पहाड़ियों से बहता है, वो सारा का सारा कहाँ लाके डाल दिया, नदियों के अंदर डाल दिया। तो इससे क्या हुआ कि नदी प्रदूषण बहुत ज्यादा बढ़ गया, रिवर कंटेमिनेशन। लिखो रिवर कंटेमिनेशन, नदी प्रदूषण। तो प्रील के लिए तो पहली बात तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वहाँ से कौन सी दो नदियाँ बहती हैं, ये ज्योग्राफी की बुक्स में आपको नहीं मिलेगा, ठीक है, नाम भी अगर जाके खोजोगे तो तुम्हें नहीं मिलने वाला। और यूपीएससी वाले नॉर्थ ईस्ट की नदियों पर आजकल बड़ा मेहरबान है पिछले कुछ सालों से, ऐसी ऐसी नदी का नाम पूछते हैं जो हमने कभी सुनी भी नहीं होगी। तो दो नदियों के पहले नाम लिखो, एक कापिली रिवर और दूसरी लूखा रिवर, ठीक है, कहाँ कहाँ बहती है। तो कापिली नदी सुना इससे पहले नाम मिलनी नहीं किसी किताब में, ये सब तो नॉर्थ ईस्ट स्पेशल जो योजना आती है एक साल में एक बार निकलती है अप्रैल महीने में, नॉर्थ ईस्ट, उसमें कोई एक राज्य पकड़ते हैं, तीन चार साल पहले इसका नंबर लगा होगा तो ये उसमें आई हुई, ठीक है, तो लिख लो, काम आ जाएगी। तो कोपिली रिवर और दूसरी लूखा रिवर। तो कोपिली में क्या है, ये कहाँ बहती है, मेघालय और आसाम में। क्या हुआ, Rat Hole Mining की वजह से इसका जो पानी था वो अत्यधिक अम्लीय हो गया, it became acidic. अब कई लोग कहेंगे एसिडिक मतलब जब पीएच की वैल्यू सात से कम होने लगती है, अपने ज्ञान के लिए लिख लीजिए, एग्जाम में आया हुआ है पीएच, ठीक है, यानी हाइड्रोजन आयंस की जो वैल्यू होती है वो जब सात से कम होने लगती है तो वो क्या हो जाता है, एसिडिक हो जाता है। और ये क्या होता है, चार के नीचे इंसान के प्रयोग के लायक नहीं रह जाती है। ये भी लिख लीजिए, ये भाई साहब सारे क्वेश्चन आए हुए हैं एग्जाम में। तो सात के नीचे अम्लीय होगा और चार के नीचे वो ह्यूमन कंजप्शन के योग्य यानी कि मानव के इस्तेमाल के योग्य नहीं रह जाएगा। और इसका कितना हो गया था, तीन के नीचे, यानी मछलियां भी जीवित नहीं रह सकती। तो चार के नीचे मानव प्रयोग के लायक नहीं रह जाता। इसकी वैल्यू तीन के नीचे हो गई थी। पक्का? लूखा के बारे में देख लेते हैं। लूखा कहां बहती है? मेघालय में। ये इतनी पॉल्यूटेड हो गई थी कि it become blue, नीली नदी कहलाने लगी है। Highly polluted that it become blue, यह नीली नदी के रूप में नीली हो गई थी, पूरा पानी इसका नीला हो गया, इतना पॉल्यूशन हो गया। साथ ही साथ जो ये कोल ऐश होती है, यानी कि जिसे हम लोग कहते हैं कोयले की राख, ये पूरे के पूरे जल, वायु और मिट्टी, इन तीनों को क्या करती है, ये प्रभावित करती है, क्योंकि ये बहुत महीन होती है। और ये क्या काम करेगी, सबसे पहले किसको नष्ट करती है, ये जो है वो उड़ती है, हवा के साथ चलती है। अब ये कहां जाकर बिछेगी सबसे पहले, वहां की वनस्पतियों पे, वहां के वेजिटेशन पे, फसलों पे। तो फसलों पर ये जाकर राख बैठ जाएगी तो उससे क्या फर्क पड़ेगा, पत्तियां क्या करती है, प्रकाश संश्लेषण, फोटोसिंथेसिस करती है। उससे क्या होता है, उससे उनका भोजन तैयार होता है। तो जब पत्तियों के ऊपर कोल ऐश आ जाएगी, ये भी क्वेश्चन आया हुआ है, मेरे ख्याल से पंद्रह या सोलह का क्वेश्चन है। तो जैसे ही ये जो है पत्तियों के ऊपर राख आ जाएगी, वैसे क्या होगा, ये वो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया रुक जाएगी, फोटोसिंथेसिस स्टॉप हो जाएगा, पौधे क्या हो जाएंगे, मर जाएंगे, वेजिटेशन खत्म हो जाएगा। और वेजिटेशन का मतलब होता है ऑटोट्रॉप्स खत्म हो जाएंगे, यानी पूरे ऊर्जा चक्र में ऊर्जा भेजने वाला कौन है, ये वनस्पतियां ही तो हैं, यही ऑटोट्रॉप्स हैं, यही स्वपोषी हैं। बाकी तो सारे के सारे क्या है, परपोषी हैं। हम कौन हैं, हम परपोषी हैं। इन ऑटोट्रॉप्स को छोड़कर सभी सभी क्या हैं, परपोषी हैं।
तो अगर स्वपोषी खत्म हो गए, ऑटोट्रॉप्स खत्म हो गए, तो फिर तो आपकी पूरी फूड चेन गई काम से। तो ये सबसे पहला। दूसरा, ये पानी के साथ घुल जाते हैं, पानी कंटेमिनेट कर देते हैं। हवा में ये पर्टिकुलेट मैटर बनाते हैं, तो पीएम जिसे बोलते हैं, आजकल दिल्ली वाले तो खैर इसको हम लोग बहुत अच्छी तरह जानते हैं, पीएम 2.5 और पीएम 10। तो ये पीएम 10 की वैल्यू बढ़ा देते हैं, इसको बोलते हैं पर्टिकुलेट मैटर 10। तो में ये टिके रहते हैं, 2.5 ज्यादा देर टिका रहता है और 10 भी टिका रहता है, लेकिन उसके कंपैरिजन में कम। इसको हम लोग पर्टिकुलेट मैटर बोलते हैं। तो ये क्या करते हैं, हवा में सस्पेंडेड रहते हैं। क्या होता है, ब्रोंकाइटिस, अस्थमा और फेफड़ों के अंदर जाकर वो जमने का प्रक्रिया शुरू हो जाती है और हमें श्वास संबंधी रोग हो जाते हैं और फिर उससे इंसान की मौत हो जाती है। तो चलो कंक्लूजन करते हैं, क्या होना चाहिए। तो पहली बात यहां पर इशू क्या है नॉर्थ ईस्ट में या Rat Hole Mining? पहली बात इलीगल माइनिंग। तो जैसा मैंने बताया था सारा खेल क्रोनी कैपिटलिज्म का है। क्रोनी कैपिटलिज्म मतलब जब नेता और लाभ कमाने वाला उद्योगपति हाथ मिला लेते हैं इलीगल तरीके से, उसको क्या बोलते हैं, क्रोनी कैपिटलिज्म। तो नेता कहता है हम तुम्हारे लिए रूल्स एंड रेगुलेशन बदल देंगे, तुम हमें क्या करो, फंडिंग करते रहो प्रॉपरली। तो इस पूरी प्रक्रिया को क्या बोलते हैं, क्रोनी कैपिटलिज्म। याद रहेगा, एग्जाम में आया हुआ है, ठीक है, क्रोनी कैपिटलिज्म। तो यहां पर क्या होता है, ये जो इलीगल माइनिंग का मुद्दा है, इस पर सुप्रीम कोर्ट ने कई बार बातचीत की है, तमाम तरीके से बात हुई है। तो बेसिकली ये कार्टेल है, cartel of politician, mafia and industrialist. तो वहां का लोकल एक ताकतवर आदमी होता है, वो क्या होता है, माफिया बन जाता है, तो लोगों को डराता धमकाता है, जमीनें कब्जाता है, लेबर लेकर आता है, और वो उससे पॉलिटिशियन से पैसा मिलता है। पैसा पॉलिटिशियन किसको देता है, नेता को देता है कि भाई तुम हमें जमीन आरक्षित करा दो, या कल को कोई भी पर्यावरण का कंसर्न नहीं आना चाहिए, दबाओ, जो है मीडिया को मैनेज करो। तो ये काम कौन करता है, नेता। इसके बदले क्या होता है, उसको नेता हो गया, अधिकारी हो गए, <coughs> इसके बदले और पॉलिटिशियन क्या करता है, इन्वेस्टमेंट मशीनें लेकर आता है, जमीन को खोद के जितना उसको चाहिए वो निकाल लेता है। और माफिया क्या काम करता है, इन दोनों को कनेक्ट करने का काम करता है, ठीक है। नतीजा क्या होता है, दूसरा इसका रीजन क्या है, <coughs> इन क्षेत्रों में बहुत ज्यादा अनएम्प्लॉयमेंट है, क्योंकि आजादी के बाद से हमने अपने नॉर्थ ईस्ट सेक्टर को बहुत ज्यादा फोकस किया ही नहीं, ना कनेक्टिविटी है वहां पे। जब कनेक्टिविटी ही नहीं होगी तो रोजगार नहीं होगा, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं होगा तो रोजगार नहीं होगा, तो ना एजुकेशन होगा यहाँ पे, ना जो है एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी होगी, तो यहाँ पर बेरोजगारी बहुत ज्यादा। जब बेरोजगारी होती है तो क्या होता है, रोजगार किसे कहते हैं, आय के वितरण के साधन को रोजगार कहा जाता है। What is the meaning of employment? The way of distribution of the income, the means of distribution of income is known as employment. तो जब आय को वितरण करने का तरीका क्या कहलाता है, रोजगार। जब आय का वितरण नहीं होगा तो आपके पास क्या आएगी, गरीबी। तो इसको बोलते हैं लीड्स टू पुअर्टी। तो अनएम्प्लॉयमेंट किसकी तरफ लेकर जाता है, गरीबी की तरफ।
तो जब गरीबी क्या करती है, गरीबी होती है चॉइसलेस हो जाना। गरीबी की परिभाषा अमर्त्य सेन ने क्या दी थी, सब पढ़ाया तुम लोगों को। जब चुनने की स्वतंत्रता खत्म हो जाती है तो उसके हम लोग क्या बोलते हैं, गरीबी बोलते हैं। बोलने में जब तुम इन शब्दों का प्रयोग करना शुरू कर दोगे तो तुम यूपीएससी को प्रभावित कर पाओगे, नहीं तो गरीबी गरीबी हर कोई चिल्ला रहा है। तो गरीबी का मतलब what is the meaning of poor? When you have a lesser और नो चॉइस। तो लाइफ में तुम्हारे पास ना शिक्षा का, ना स्वास्थ्य का, ना जीवन जीने का, ना रहने का, जब तुम्हारे पास चॉइस नहीं होती है तो तुम क्या हो जाते हो, गरीब हो जाते हो। And why you earn money? Because you want to improve your choices. कि टू बी एच के में रहेंगे या थ्री बी एच के में रहेंगे, depend on your pocket. Private hospital में जाएँगे या सरकारी में लाइन लगाएँगे, depend on your pocket. Private school में पढ़ेंगे, कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ेंगे या सरकारी में, डिपेंड ऑन योर पॉकेट। तो अमीरी क्या होती है, व्हाट एम्प्लॉयमेंट क्या करती है, चॉइसेस आपकी बढ़ा देती है। <coughs> तो फिर क्या होगा, चॉइस नहीं है तो अब तो अंतिम एक ही चॉइस बचती है कि जिंदा रहना है। ठीक है, तो लिखो, इन क्षेत्रों में आजीविका के कोई भी विकल्प नहीं है, आजीविका के कोई विकल्प, विकल्प नहीं है। So what they do, they accept risk of life. कि मरना इधर भी है, option A death, option B death, option C death, option D death. जब चारों ऑप्शन एक ही जैसे हैं तो क्या फर्क पड़ता है कि ए भरे या डी भरे। तो बिल्कुल इनके सामने है कि भाई भूख से भी मरना है और काम करके भी मरना है, सो अपने आप को भाग्य पे छोड़ दो, जिंदा लौटे तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं, चलो। So that is accept risk of life. तो ये जीवन के खतरे को स्वीकार कर लेते हैं। And this is nothing but the human right violation. इसी को हम लोग मानवाधिकारों का हनन कहते हैं, क्योंकि मानव के अधिकारों में उसके पास जीने की चॉइस होनी चाहिए। जीवन जीने का अधिकार तो हमारे सबसे प्रमुख अधिकारों में से एक है। चलो, and the next one is risk to environment. पर्यावरण को बहुत ज्यादा इससे नुकसान होता है। तो ये रही पूरी ABCD about rat hole mining. तो क्यों हिमालयन इकोसिस्टम डिस्टर्ब हो रहा है ये समझ में आया, हिमालय के बारे में समझ में आया। आज कम से कम नहीं तो हमने बारह से ज्यादा क्वेश्चन किए हैं। आज जाके ज्योग्राफी का पेपर उठाना, एनवायरमेंट का उठाना, बारह से ज्यादा क्वेश्चन किए हमने, आज उठा के देखो। तो इस तरह से अपने क्वेश्चन करते जाओ। बस अब ये है कि तुम्हारे दिमाग में वो थोड़ा बहुत भी सेटल हो जाए तो और कोई बात नहीं है, वो हो जाएगा तो बढ़िया सब। हमारा काम है बताते रहना। कोई क्वेश्चन इससे रिलेटेड?
हम्म, डरो नहीं, डांटेंगे नहीं। तुम लोग प्रश्न इसलिए नहीं पूछते हो कि कहीं डांट ना पड़ जाए, कहीं सर से एक आध क्वेश्चन पूछो, सर ने एक आध पलट के पूछ लिया तो दिक्कत बढ़ जाएगी।
सर एक हिमालय को लेके था, हिमालय की हाइट ईस्ट में ज़्यादा है या वेस्ट में ज़्यादा है?
सर
सर आपने ही पूछा था सर वो।
अरे नहीं, बता, बताया भी था मैंने, लोगों को कह नहीं बताया था।
नहीं। यस सर, बताया।
अच्छा तुम आए नहीं थे, ओ ये तो पुरानी बीमारी है। वो हम लोग वो एक हम लोग इसको बोलते हैं पिजन इफेक्ट, जानते हो ना पिजन इफेक्ट? तो कभी भी देखना, जैसे कबूतर होता है तो बिल्ली उसकी तरफ बढ़ती है, तो कबूतर क्या करता है, उसके पास पंख है, उड़ सकता है बिल्ली से तेज, वो आराम से उड़ते हुए निकल जाएगा वो। लेकिन वो क्या काम करता है, वो अपनी आँख बंद कर लेता है। क्यों? क्योंकि वो सोचता है कि मैं बिल्ली को नहीं देख रहा हूँ तो बिल्ली भी मुझे नहीं देख रही है, और बिल्ली क्या करती है, कबूतर मार के खा जाती है। तो जैसे हम क्लास में नहीं आए थे इसलिए मुझे ये आपने, इन्होंने क्या पहले बोला, आपने नहीं बताया, तो भाई कई लोगों ने बोल दिया हाँ सर ने बता दिया था, तो फिर बोले मैं नहीं आया था, तो आपका ज्ञान मेरे तक नहीं पहुँचा, तो इसके लिए भी कौन जिम्मेदार, आप जिम्मेदार। तो थोड़ा सा ये सर्च कर लो, आजकल तो एआई आ गया है, उससे पूछो। अब मैंने तो दो क्वेश्चन पूछे थे, चौड़ाई भी पूछी थी, हिमालय चौड़ा किधर ज्यादा है, तो कम से कम नहीं है तो कोई बात नहीं, घबराओ नहीं, ज्योग्राफी शुरू होगी तो ज्योग्राफी टीचर को परेशान करना, ठीक है। और मैंने इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन भी बताया था कि रेन लाइन के बारे में बताया था, वर्षा बिंदु के बारे में, कि नॉर्थ ईस्ट में जो हमारा वेस्टर्न पार्ट ऑफ हिमालय है, वो सॉरी ईस्टर्न पार्ट ऑफ, वो इतना ज्यादा वेजिटेशन वहाँ क्यों है, वहाँ पे जैविक विविधता ज्यादा क्यों पाई जाती है रादर देन वेस्टर्न पार्ट के। तो मैंने तुम्हें रेल लाइन का कॉन्सेप्ट बताया था। तो हिमालय क्या करता है, हेयर पिन बेंड ले लेता है, ठीक है, जिसे हम लोग सिंटेक्सियल बेंड भी कहते हैं, ठीक है। हम्म, हमारे देखो ऑनलाइन में किसी ने बोला है डांट से डर नहीं लगता सर, अब पता नहीं किस चीज से लगता है, हमारी शक्ल से लगता तो और अच्छी बात है, ठीक है, चलो कहीं तो काम आ रही है। <laughs> तो कंप्लीट हुआ ये? हम्म, बहुत आसान है।
भाई तुम ही क्यों धूल में जाके लिपटोगे? तुम ही इतनी डरावनी, मान लो सोचो कि अंदर आप जाते होगे कितना डरावना सीन होता होगा, ऑक्सीजन कम हो रही है, रोशनी नहीं है, ठीक है, और मिट्टी गंध, क्यों आप इसको करते हो? बहुत सिंपल सा है। अरे मुझे कोई स्कूल भेजे, मुझे कोई रोजगार दे दे, मेरे घर में भी पैसे हों, तो मैं कहाँ जाके खोदूँगा उसको भाई? तो पॉलिटिक्स, कहीं मैंने कुछ अभी हाल में एक अच्छी मोटी बड़ी भारी मोटी सी किताब लेकर आया हूँ, उसमें एक लाइन बड़ी अच्छी पड़ी है। पॉलिटिक्स जो होती है, भारत में जो पॉलिटिक्स है उसका नेचर बिल्कुल अलग है, ठीक है। ये दुनिया में जो एशियन टाइगर्स थे, तो लाइन मैंने बहुत अच्छी लगी, मैंने हाईलाइट करके रखा कि दुनिया में जो अदर भी कंट्रीज हैं, जापान और एशियन टाइगर्स, ताइवान, इन्होंने पहले डेवलपमेंट किया और फिर इन्होंने डेमोक्रेसी को एस्टैब्लिश किया। हमने डेमोक्रेसी को एस्टैब्लिश कर लिया, डेवलपमेंट तो चलता रहेगा। और फिर एक और लाइन इन्होंने कही कि पूरी दुनिया में खासतौर पे जो विकसित देश है वहाँ पॉलिटिक्स, बहुत खूबसूरत लाइन मुझे लगी थी ये, उन दुनिया में पॉलिटिक्स होती है पॉलिसीज बनाने के लिए। प्यार लिख लेना इसको, बड़ा प्यारा, मैं अभी भेज भी दूँगा इसको। पूरी दुनिया में जो विकसित देश है वहाँ होती है पॉलिटिक्स पॉलिसीज बनाने के लिए, भारत में पॉलिसी बनाई जाती है पॉलिटिक्स में आने के लिए। बड़ी खूबसूरत लाइन है, बड़ी प्यारी, बड़ी गहरी लाइन है ये। और भारत में पॉलिटिक पॉलिसीज बनाई जाती है पॉलिटिक्स में आने के लिए। और ये बहुत आज की डेट में जो फ्रीबीज बांटी जा रही है ना कि हम आएँगे बिजली फ्री, हम आएँगे पानी फ्री, हम आएँगे इनको ये फ्री, हमको आएँगे उनको वो फ्री, तो ये क्या है? They form policy to capture the power. In Scandinavian country, in developed country, they capture power to form policy. In India we form policy to capture politics. This is the reason. इनको गरीब, गरीब को गरीब कौन बना के रख रहा है? ये नेता तो बना के रख रहा है। इस क्षेत्र को विकसित कर दो, मत करो क्रोनिक कैपिटलिज्म। ये बच्चा भी तो स्कूल जाएगा जो यहाँ पे खोद रहा है, क्या करे भाई, शाम को खाना कैसे खाएगा? उसको ये थोड़े ना पता है कि तुम्हारे जीवन में क्या चल रहा है, उसको बस इतना पता है कि शाम को घर में खाना आ जाए, बस इतना बहुत है। तो जीवन जब इतना संकीर्ण हो जाता है तो फिर वहाँ जीने मरने का कोई विकल्प ही नहीं होता है। वहाँ तो सारे ऑप्शन ही मरने वाले हैं। There is no choice to live. अब कितनी देर तक मौत को टाल सकते हो? <coughs> It is not about living, it's about surviving. There is a difference between living and surviving. You are live, आप लिव करो, आपको पता है अभी लंच मिलेगा, अभी डिनर मिलेगा, आप नखरे कर सकते हो, खाना ठीक नहीं है, खाना तीखा है, खाना अच्छा है, खाना बुरा है। Now you have lot of options, यहाँ नहीं कहीं और खाएँगे, ठीक है। Now you have lot of options, but they don't have, they are not living, they are surviving. उन्हें पता ये मिल गया, पता नहीं अब इसके बाद मिलेगा या नहीं मिलेगा। सो ये दो लोगों का हिस्सा है, ठीक है। तो ये शब्द लिख लेना, काम आएँगे तुम्हारे लिए। चलें, टाइम।